हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज का जो टॉपिक जो है हमारे डिस्कशन के वो है International Affairs. तो पूरे हफ्ते के International Affairs के ऊपर जो Current Affairs आई है उन सभी के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का डिस्कशन शुरू करते हैं। तो आज का पहला जो टॉपिक जो है हमारे संयुक्त राष्ट्र द्वारा अपनाया परमाणु हथियारों के निषेध के लिए जो है पहली एवर संधि, फर्स्ट एवर एक जो ट्रीटी जो है वो लागू हुआ है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी संयुक्त राष्ट्र जो कि यूएन जो है, यूएन महासभा द्वारा अपनाई गई treaty on the prohibition of nuclear weapons TPNW 22 January 2021 से लागू हुई है। और ये पहला अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जो कि परमाणु हथियार पर प्रतिबंध लगाता है। और इस ट्रीटी को जो है अभी 2017 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाया गया था। और समझौते के हस्ता हस्ताक्षर कर्ता जो है निषिद्ध है विकास, परीक्षण, उत्पादन, स्टॉकिंग, स्थानांतरण, उपयोग करना और परमाणु हथियारों के इस्तेमाल का खतरा। अगर यदि कोई परमाणु सशस्त्र राज्य संधि में शामिल हो रहे हैं तो एक समयबद्ध ढांचा जिसके कारण उसके परमाणु हथियार कार्यक्रम का सत्यापन और अवर और अपरिवर्तनीय उन्मूलन हो जाता है, ये प्रदान की गई है इसमें। और अब तक जो है 86 जो कंट्रीज जो है उन्होंने टीपीएनडब्ल्यू पर साइन किए हैं और 52 ने जो है इसकी पुष्टि की है। <clears throat> और हालाँकि ये जो परमाणु सक्षम जो देश जो है वो है संयुक्त राज्य और यानी कि US, Russia, Britain, China, France, Bharat, India, Pakistan, उत्तर कोरिया और इसराइल जो कि अघोषित परमाणु शक्ति है, उन्होंने अभी इस संधि का समर्थन नहीं किया और ना ही इस पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है एनएसई ने जो है 2020 में लगातार दूसरे साल विश्व के सबसे बड़े डेरिवेटिव्स एक्सचेंज खिताब बरकरार रखा है एफआईए के अनुसार। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी फ्यूचर्स इंडस्ट्री एसोसिएशन एफआईए के अनुसार national stock exchange of India limited NSE 2020 तक लगातार दूसरे साल में जो है कारोबार की संख्या के मामले उसके, उसमें जो है अभी दुनिया का सबसे बड़ा डेरिवेटिव एक्सचेंज बन रहा है, बना रहा है। और दूसरी ओर जो है world federation of exchange W F E ने जो है कैलेंडर वर्ष 2020 के लिए जो है ट्रेंडों की संख्या के हिसाब से नकद इक्विटी के मामले में इसे फोर्थ रैंक दिया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय ने जो है दुनिया में एंडिंग डैम पर रिपोर्ट जारी की है। तो United Nations University Institute for Water Anywhere Environment Environment and Health जो कि U N U I N W E H ने जो है ageing water storage infrastructure and emerging global risk नाम का एक जो रिपोर्ट जो है वो जारी किया है। और रिपोर्ट में कहा गया है कि बड़े जो बांधों की उम्र बढ़ाना और एक वैश्विक विकास मुद्दा है और क्योंकि वे जो है मानव सुरक्षा और पर्यावरण के लिए खतरा है और वैश्विक स्तर पर जो है लगभग दस हज़ार से अधिक बाँध पचास वर्ष की सतर्क आयु सीमा तक पहुँच चुके हैं या इससे जो है अधिक हो चुके हैं और कई बांधों की <clears throat> जो जल्द ही जो है सौ साल भी मतलब सौ साल तक पहुँचने की उम्मीद है। और भारत में जो है लगभग एक हज़ार एक सौ पंद्रह बड़े बाँध 2025 तक फिफ्टी मतलब पचास साल के निशान तक पहुँचने के लिए तैयार है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो हमें नई जो टॉपिक जो है जेएससी की भारत बांग्लादेश में ऊर्जा क्षेत्र में जो है सहयोग पर 19वीं बैठक ढाका बांग्लादेश में आयोजित की गई है। तो अभी तेईस जनवरी 2021 को भारत बांग्लादेश में ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग पर संयुक्त संचालन समिति जेएससी की जो है नाइनटीन्थ जो मीटिंग जो है ढाका बांग्लादेश में आयोजित की गई है। और <clears throat> जबकि बिजली सचिव सॉरी भारतीय प्रतिनिधि मंडल का जो नेतृत्व जो है बिजली सचिव संजीव नंदन सहाय ने किया है, जबकि बिजली सचिव एमडी हबीबुर रहमान ने जो है बांग्लादेश का प्रतिनिधित्व किया है। देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है, बेंगलुरु विश्व की सबसे तेज़ी से बढ़ी बढ़ती जो है परिपक्व टेक पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में उभरा है रिपोर्ट के अनुसार। तो लंदन एंड पार्टनर्स, लंदन ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और निवेश एजेंसी एजेंसी के जो है मेयर है, उनके द्वारा जो है विश्लेषण किया गया है कि deal room dot com data से डॉट को डॉट डेटा से ये पता चला है कि बेंगलुरु जो है, जो कि कर्नाटका में है दुनिया के सबसे तेज़ी से बढ़ते परिपक्व तकनीकी पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में उभरा है और 2016 में जो है इसका निवेश पाँच दशमलव चार गुना बढ़कर दो सौ दो हज़ार सोलह में एक दशमलव तीन बिलियन डॉलर से बढ़कर 2020 में जो है सात दशमलव दो बिलियन डॉलर हो गया है और इस लिस्ट में जो है लंदन, म्यूनिख, बर्लिन, पेरिस का भी स्थान है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक जो है सी एस 2021 की मेज़बानी नीदरलैंड द्वारा की गई है, जो कि पीएम नरेंद्र मोदी ने शिखर सम्मेलन को संबोधित किया है, जबकि तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 25 जनवरी 2021 को नीदरलैंड सरकार ने जो है एम्स्टर्डम नीदरलैंड से नीदरलैंड से global centre on adaptation C G C A के समर्थन के साथ जो है एक आभासी अंतर्राष्ट्रीय जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन सी एस ऑनलाइन 2021 की मेज़बानी की है। और शिखर सम्मेलन ने जो है व्यापक अनुकूलन कार्रवाई एजेंडा ए ए ए का जो है शुभारंभ किया है, जिसने अनुभव, प्रचार, निगरानी और साझाकरण के माध्यम से, साझेदारी के माध्यम से जलवायु अनुकूलन पर कार्रवाई में तेज़ी लाने के लिए प्रतिबद्धताओं को स्थापित किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then हमें नेक्स्ट जो टॉपिक जो है काउंटर टेररिज्म 2021 पर जो भारत यूके जेडब्ल्यूसी की फोर्टीन जो बैठक जो है वो आभासी तरीके से आयोजित की गई है। तो काउंसिल टेररिज्म 2021 पर जो Bharat United Kingdom joint working group J W C की फोर्टीन जो मीटिंग जो है दो हज़ार इक्कीस और बाईस जनवरी 2021 को आभासी तरीके से आयोजित की गई थी। और जहाँ पे दोनों ही राष्ट्रों ने जो है आतंकवाद के वैश्विक खतरे से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करने पर जोर दिया। और कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान जो है आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए चर्चाएँ भी की गई इसमें। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है भारतीय अरबपतियों ने जो है लॉकडाउन के दौरान अपने धन में पैंतीस दशमलव की जो वृद्धि की है, ये ऑक्सफैम रिपोर्ट के अनुसार की ये रिपोर्ट है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो ऑक्सफैम रिपोर्ट इनइक्वलिटी वायरस के भारतीय पूरक के अनुसार शीर्ष यानी कि टॉप हंड्रेड भारतीय अरबपतियों ने जो है लॉकडाउन के दौरान अपनी संपत्ति को पैंतीस दशमलव पैंतीस परसेंट बढ़ाकर बारह लाख सत्तानवे हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ रुपए कर दिया है और इस राशि के साथ जो है चौरानवे हज़ार पैंतालीस रुपए का चेक 138 मिलियन गरीब भारतीयों को प्रदान किया जा सकता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है, उंगा ने जो है दुनिया भर में धार्मिक स्थलों की सुरक्षा के लिए संकल्प अपनाया है। तो तेईस जनवरी 2021 को संयुक्त राष्ट्र महासभा उंगा ने जो है अभी दुनिया भर में धार्मिक स्थलों की जो है सुरक्षा सुरक्षा के लिए शांति और सहिष्णुता की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए जो है एक संकल्प अपनाया है। प्रस्ताव जो है सऊदी अरब द्वारा प्रस्तावित किया गया था और मिस्र, Iraq, Jordan, Kuwait, Yemen, Bahrain, Sudan, Oman, संयुक्त अरब अमीरात और फिलिस्तीन सहित अरब देशों द्वारा जो है सह प्रायोजित था। भारत ने भी जो है प्रस्ताव का समर्थन किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है दो हज़ार बीस में जो है भारत में F D I thirteen percent बढ़ गया, लेकिन वैश्विक स्तर पर जो है फोर्टी टू परसेंट कम हो गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी नाइनटीन नाइन्टी के दशक के बाद व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र का जो सम्मेलन जो है U N C T A D के अड़तीसवें जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ट्रेंड्स मॉनिटर के अनुसार जो है साल 2020 में ग्लोबल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई में जो है गिरावट देखी गई है, जो कि 2019 में 1.5 ट्रिलियन डॉलर से 42 परसेंट घटकर 859 बिलियन डॉलर हो गई है। और इसके विपरीत जो है भारत ने एफडीआई में 57 बिलियन डॉलर में 13 परसेंट की वृद्धि हुई है, जो कि डिजिटल क्षेत्र में निवेश द्वारा संचालित है। और चीन ने जो है फोर परसेंट की वृद्धि के साथ 163 बिलियन डॉलर का अधिकतम एफडीआई लिया है, यानी कि ये कोविड 19 विकास की जगह होने के साथ ही दुनिया का सबसे बड़ा एफडीआई प्राप्तकर्ता भी बन गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है, भारत ने जो है संयुक्त राष्ट्र पीस बिल्डिंग फंड में जो है वन फिफ्टी थाउज़ेंड डॉलर की प्रतिज्ञा की है। <coughs> सॉरी ट्वेंटी सिक्स जनवरी 2021 को भारत ने जो है 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र, यानी कि यूएनपीबीएफ पीस बिल्डिंग फंड की गतिविधियों के लिए जो है high level replace replenishment replenishment conference द्वारा for the peace building fund के दौरान यूएस डॉलर 150,000 की जो है प्रतिज्ञा की है। इसकी घोषणा संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस त्रिमूर्ति सॉरी तिरुमूर्ति द्वारा की गई थी और ये प्रतिज्ञा जो है संयुक्त राष्ट्र के पीस बिल्डिंग की 2020 की समीक्षा की तर्ज पर है, जो कि सामूहिक रूप से शांति निर्माण और उसको जो है मज़बूत करने के लिए एक ढांचा प्रदान करता है।
देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है, भारत ने जो है ऊर्जा सुरक्षा के लिए आईईए के साथ जो है रणनीतिक साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो 27 जनवरी 2021 को भारत सरकार ने जो है अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए के साथ जो है एक रणनीतिक साझेदारी समझौते पर साइन किया है, जो कि वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा को जो है बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। और ये जो है ये पहल भारत को आईईए का पूर्णकालिक सदस्य बनने का मार्ग प्रशस्त करेगी। देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है जल, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 में जो है भारत सेवेंथ रैंक पर रहा है और मोजाम्बिक जो है सबसे ऊपर रहा है। तो भारत ने जो है सी आर आई 2020 में पाँचवें से global climate risk index C R I 2021 who suffers most from extreme weather events 2019 और 2000 से 2019 में मौसम से संबंधित नुकसान की घटनाएँ जो है उनके सिक्सटीन्थ एडिशन में अपनी रैंकिंग जो है सेवेंथ मतलब सेवेंथ पर सुधार लिया है। और इसे जो है जर्मनी स्थित थिंक टैंक जर्मन वॉच ने जारी किया है, जो कि सूची में जो है जिम्बाब्वे और बहामास के बाद मोज़म्बिक जो है वो उनके द्वारा टॉप पर है। देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है तुर्की ने जो है आभासी तरीके से एशिया सहयोग वार्ता 2021 को जो है सेवनटीन्थ मंत्रिस्तरीय बैठक की मेजबानी की है। तो 21 जनवरी 2021 को एशिया सहयोग संवाद एसीडी के वर्तमान अध्यक्ष तुर्की सरकार ने जो है the new normal and safe and healthy tourism विषय के तहत आभासी सहयोग में एशिया महा सहयोग वार्ता 2021 की सेवनटीन्थ जो मंत्रिस्तरीय बैठक जो है उसकी मेजबानी की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो हमें नई जो टॉपिक जो है यूएन ने जो है पीपल्स क्लाइमेट रिपोर्ट जलवायु परिवर्तन पर दुनिया का सबसे बड़ा सर्वेक्षण की जो है खोज जारी की है, खोज जारी की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ने जो है पीपल्स क्लाइमेट रिपोर्ट जलवायु परिवर्तन पर जो है सार्वजनिक राय का विश्व का सबसे बड़ा सर्वेक्षण के परिणामों को जारी किया है। और सर्वेक्षण में जो है लगभग 1.2 मिलियन लोगों ने भाग लिया, जिसमें से दो तिहाई लोगों को जो है 64 परसेंट का मानना है कि जलवायु परिवर्तन जो है एक वैश्विक आपातकाल है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है, हर्षवर्धन ने जो है एफ आई आई फोरम 2021 में फोर्थ एडिशन को संबोधित किया है। रियाद सऊदी अरब से आभासी तरीके से होस्ट किया गया है इसको। तो 27 से 28 जनवरी 2021 तक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट।
initiative FII forum 2021 जो है उसके फोर्थ एडिशन का जो है आयोजन द न्यू रेनेसेंस की थीम के तहत सऊदी अरब की राजधानी रियाद से आभासी तरीके से किया गया था और इसकी मेज़बानी जो है एफआईआई संस्थान ने की थी और ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। देन उसके बाद और एक जो टॉपिक जो है सीपीआई 2020 में जो है भारत एटी सिक्स रैंक पर फिसल गया है। न्यूनतम भ्रष्टाचार के साथ न्यूजीलैंड और डेनमार्क जो है सबसे ऊपर है। <clears throat> तो 28 जनवरी 2021 को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जो है 2020 भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक सीपीआई जारी किया है, जहां भारत का जो रैंक जो है 40 के स्कोर के साथ 86 रैंक पर फिसल गया है। 2019 में जो है भारत 41 के स्कोर के साथ 80वें स्थान पर था, यानी कि 80 स्थान पर था, रैंक पर था। और एक निम्न स्थिति बताती है कि सीपीआई ज़ीरो से हंड्रेड के पैमानों का उपयोग करता है, जहां ज़ीरो अत्यधिक भ्रष्ट है और हंड्रेड जो है बहुत साफ है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नया टॉपिक के पूरे हफ्ते के Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा। Like Share Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए। So please keep watching our videos, like share and subscribe. Take care. जय हिंद।